तो जय माता की राधे राधे आप सभी को। तो आज के ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। आज है प्रदोष व्रत और महाशिवरात्रि। तो मैं महाशिवरात्रि को किस तरह से सिंपल साधारण तरीके से अभिषेक करती हूँ उसी का मैं थोड़ा सा आप सबको वीडियो शेयर करूँगी। आप चाहें तो इसी तरीके से प्रदोष व्रत में भी कर सकते हैं। इसमें से एक दो सामान आपका कम ज़्यादा हो जाएगा तो भी चलते हैं। तो चलिए मैं थोड़ा सा पहले सामान बता देती हूँ। अभिषेक की थाली में शुद्ध जल है, गंगा जल है, दूध है, दही है, बैर है, फल है, फूल है, एक बेल का फल आता है वो है, एक धतूरा है, कपूर है, शहद है, लौंग है, इलायची है, सॉरी इलायची नहीं है, और अक्षत है, काला तिल है, रक्षा सूत है। ये सारा सामग्री मैंने इसमें से जमा कर ली हूँ। एक दो अगर आपके पास कम ज़्यादा हो गया है तो भी चलेगा, आप गन्ना का जूस मिल जाए तो भी रख ले। स्वास्तिक बना के मैं इसमें नर्मदेश्वर शिवलिंग मेरे पास है, इनको मैं स्थापित कर दूंगी। और उसके बाद मैं अपने दरवाजे पे सबसे पहले स्वास्तिक बनाऊंगी। कोई भी आप पूजा करने जाते हैं तो सबसे पहले अपने दरवाजे को एकदम सुंदर सुशोभित सुंदरवान बना दें। जैसे कि आप चाहे रंगोली से बना दें, चाहे स्वास्तिक से बना दें, लेकिन दरवाज़ा हमेशा साफ़ सुथरा रखें, इससे अच्छा रहता है। आप चाहे तो अपने रसोई के गैस पे भी बना सकते हैं, सब जगह बना ले, पानी के स्थान पे बना दे। तो यहाँ पे भी मैं भस्म निकाल रही हूँ। ये बहुत ही सुगंधित भस्म आराम से मार्केट में मिल जाती है और महकते भी रहता है। तो सबसे पहले मैंने सादा जल से अभिषेक की हूँ, उसके बाद मैं गंगा जल से की हूँ। अब मैं दूध से कर रही हूँ क्योंकि सारी चीज़ें मैं एक साथ में दिखाऊंगी तो वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाए। तो बहुत ज़्यादा मैं दूध से अभिषेक नहीं करूँगी, छोटी छोटी ग्लास है, दो ग्लास करूँगी, क्योंकि घर में जितने मेंबर हैं सभी लोग करने वाले हैं, तो इसके लिए मैं ज़्यादा इसमें नहीं डालती हूँ। यहाँ पे बहाने का भी दिक्कत होता है, तो यहाँ पे मैं पाँच चम्मच दही का भी अभिषेक कर ली हूँ। तो एक एक करके अभिषेक करेंगे और तिल डाल रही हूँ। तो जो जो आप डालते जाएँ, लास्ट में एक बार पानी डालें, मैंने पानी से अभिषेक करें, शुद्ध पानी से, फिर उसके बाद दूसरा आइटम चालू करें। इसी तरीके से आप चाहे प्रदोष व्रत में भी अभिषेक कर सकते हैं अपने घर में, बहुत ही सरल तरीके से। करने के टाइम आप ओम नमः शिवाय, शिवाय नमस्तुभ्यम, जो भी आपको मंत्र आता है वो जप कर। और बेल के पत्ते पे चंदन लगा के सीधा वाला भाग की तरफ चढ़ाना चाहिए। तो सभी कुछ मैंने यहाँ पे चढ़ा दी हूँ। अब मैंने इनको शुद्ध जल से स्नान कराऊंगी। कभी भी भगवान का अभिषेक करके उसी में छोड़ना नहीं चाहिए कि उसी में आप छोड़ दिए दो चार घंटे तक मच्छर वगैरह बैठ रहे हैं, तो कभी भी भगवान को तुरंत निकाले, अभिषेक के बाद उनको शुद्ध पानी से स्नान कराएं और उसके बाद पोछे। फिर इस तरह से त्रिकोणी तिलक उनको भस्म से जरूर लगाए, तीनों उंगली से एक साथ में लगाए और जो बचा हुआ अपने मस्तक पे खींच लें, इसका बहुत अच्छा फल मिलता है। उसके बाद इनको वस्त्र रूपी कलावा मैंने चढ़ा दी हूँ। तो इस तरह से पूरा पूजा मेरा यहाँ पे हो गया। और बाकी मंदिर के सभी भगवान का मैंने पूजा कर लास्ट में मैं सब आरती कर लूँगी। जब आरती हो जाता है तो मैं कभी भी छोटा मोटा व्रत त्यौहार जो भी रहता है उस टाइम पे जब आरती हो जाता है तो मैं अपने गैस के पास ईशान कोण, अग्नि कोण, वास्तु देवता को सभी को मैं आरती जरूर दिखाती हूँ और लास्ट में दरवाजे को भी दिखाती हूँ।
तो इस तरह से मेरा यहाँ पे देखिए पूजा संपन्न हो गया है। मेरा मानना ये है कि भगवान की पूजा में ये ज़रूरी नहीं है कि बहुत सारा आपके पास सब सामग्री रहना ज़रूरी है, आप पंडित से ही पूजा कराएं, ऐसा कुछ भी नहीं रहता। अगर आपका भाव प्योर है ना, अगर आपका भाव सच्चा है ना, तो भगवान आपका छोटी से छोटी भी पूजा को आप स्वीकार करके उसका फल ज़रूर देते हैं। तो बस सरल तरीके से आप चाहे कोई भी पूजा अपने हाथों से कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि पंडित जी से ही करवाना ज़रूरी है तो ही अपने को फल मिलेगा, ऐसा कुछ भी नहीं होता। अगर भगवान पंडित जी की पूजा को ही स्वीकार करते होते ना, तो कोई भी पंडित किसी के घर पे कभी पूजा कराने नहीं जाते, सिर्फ वो अपने घर पे ही पूजा करते रहते। तो अपने मन का भाव सबसे बड़ा मायने रखता है। तो यहाँ पे मेरा पूजा सेवा हो चुका है। मैं चल रही हूँ नए वाले घर पे और ये सरस्वती माँ वहाँ जाएंगी, क्योंकि वहाँ की ही सरस्वती माँ है। मेरे वाले मंदिर थोड़ी बड़ी थी तो यहाँ पे रहती थी, तो दो दो यहाँ पे हैं, तो इनको वहाँ पे छोड़ूंगी और तीनों लड्डू गोपाल को मैं आज वहाँ से लेके आऊँगी। और मैं भी चप्पल भी नहीं पहनूंगी और ये थैले में इनका कपड़े वगैरह ले ली हूँ। तो चलिए अभी मैं चल रही हूँ उस घर पे, डायरेक्ट मैं आप सबसे वहाँ पे मिलती हूँ। मैं सरस्वती माँ को लेके आ गई हूँ और इस घर पे ना नर्मदेश्वर शिवलिंग काशी से आए हुए थे, तो आज उनका अभिषेक हुआ, शयन हो रहा था फल फूल दूध में, तो आज उनका अभिषेक किए। तो सब बच्चे लोग एक एक करके यहाँ पे भी पूजा कर रहे थे। और अभी मैं यहाँ पे सरस्वती माँ का कपड़े इनको बता रही हूँ, ये सब मैं लेके आई हूँ पहनाने के लिए, उनको पहनाना, फिर और बाकी बचा मैं बाद में भेज दूँगी। जो मेरे लड्डू गोपाल हैं सबके लिए मैं नए नए कपड़े लेके आई हूँ, यहाँ से पहना के लेके चलूँगी ऐसा। और अभी इन लोग का अभिषेक हो गया तो मैं भोलेनाथ जी को अच्छे से शुद्ध जल से स्नान करा के इनका श्रृंगार वगैरह कर दी हूँ। यही है नर्मदेश्वर शिवलिंग, जो कि अभी आज ही इनका नया नया अभिषेक हुआ है। तो अब सब लोग मिलके आरती करेंगे, क्योंकि इन लोग का सुबह से इन लोग का भी चालू था। तो सभी बच्चे लोग आज मेरे यहाँ व्रत है, जितने छोटे बच्चे सब दिख रहे हैं ना, सबका व्रत है जो आरती कर रहे हैं। और अब मैं बजरंग बली को देखिए ये वाला पोशाक पहना रही हूँ और इसी में का दोनों छोटे वाले लड्डू गोपाल को भी बना के लाई हूँ। और इसी में का मैं माता रानी के लिए, दुर्गा माता के लिए एक पोशाक बना हुई है, चुंदरी से बनाई हूँ, तो उनका मैं रात को श्रृंगार करूँगी। तो देखिए लोग सज के तैयार हो गए यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे आरती वगैरह हो गया। तो मुझे थोड़ा सा मंदिर में इधर इन लोग का सेट नहीं सही लग रहा था, तो मुझे थोड़ा ऐसा लग रहा था कि मैं अच्छे से सेट कर दूँ, तो सबको मैंने निकाल के फिर से चुंदरी उंदरी लगा के अच्छे से इस तरह से पूरा मैं व्यवस्था बना दी। तो देखिए आप सबको मैं दर्शन करा रही हूँ। यहाँ पे सबको मैं स्थापित कर दी हूँ अच्छे से मेरे हिसाब से। बाकी तो ये लोग रोज़ करते हैं। तो यहाँ पे इनको भोग लगा दिए फलाहार का। अभी सब लोग बैठ गए फलाहार करने के लिए और मुझे देखिए एक थाली भर के लोग ने फलाहार दे दिए। जबकि मैं प्रदोष व्रत में दिन में नमक नहीं खाती हूँ, शाम के टाइम ले लेती हूँ, क्योंकि मुझे नमक का प्रॉब्लम है, आयोडीन कम है इसके लिए। तो अभी मैं फलाहार निकालूंगी, इतना सारा दिए है, ऐसा लग रहा है दो दिन का फलाहार है। और फलाहार में मखाना फ्राई हुआ है, केला है और उसके बाद साबूदाने खिचड़ी, आलू दम बना हुआ है और दही का शरबत बना हुआ है। तो सभी लोग मिलकर फलाहार कर लिए। उसके बाद अब लड्डू गोपाल की जाने की तैयारी हो रही है। बहुत बड़ा सा ये टिफ़िन है, इसमें मैं कपड़े बिछा के इसी में सबको रख दे रही हूँ।
और थोड़ा थोड़ा कपड़े टच हो रहे हैं, लेकिन ये लोग आराम से इसमें आ जाएंगे क्योंकि काफ़ी बड़ा टिफ़िन है। तो अब ये जा रहे हैं तो सब लोग इनसे मिल रहे हैं, क्योंकि लड्डू गोपाल भी पाँच छः सात दिन रह गए और हनुमान जी तो जब का गृह प्रवेश था तभी से आए थे, यहीं पे रह गए थे। तो लड्डू गोपाल अपने घर पे जा रहे हैं, ये भी उनका ही घर है, लेकिन क्या है ना, मुझे आदत सी लग गई है इनकी। ऐसा जब से मैं आई हूँ ना, ऐसा लग रहा था कि इनको दूध पिलाना है, स्नान कराना है, जैसे कि यहाँ पे थे नहीं तो भी मुझे वही ध्यान लगा रहता था। तो यहाँ पे आ गए तो मुझे अच्छा लग रहा है। तो बस मैं वीडियो को यहीं पे एंड करूँगी और अगला वीडियो मैं माता रानी का जो चुंदरी से पोशाक बनाई हूँ उसी का श्रृंगार डालूंगी। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं की है तो ज़रूर करें।